Welcome back, मेरा नाम है शुएब शेख और मैं आप सभी का FeedWale में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप लोग हमेशा ये पूछते हो कि Biofloc के tanks में kitna paani hota hai, tanks ki size kya होनी चाहिए, 10,000 लीटर का tank kitna bada hona chahiye, 30,000 litre के tank की क्या size होती है, या फिर 50,000 litre का tank kitna bada hona chahiye। तो Aaj ke is video में मैं आप लोगों के लिए एक automatic calculator लेके आया हूँ जो आपको सिर्फ tarpaulin tanks के लिए ही नहीं बल्कि cement tank में kitna paani hota है ये भी बता dega। और सिर्फ biofloc tanks के लिए ही नहीं, इस calculator में आपको talao में kitna paani hota है उसका भी एक perfect measurement मिल जाएगा। तो जितने भी तालाब वाले हैं उन्हें भी ये वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि सच कहूँ तो मेरे तालाब में kitna paani है मुझे खुद को भी नहीं पता था। इस calculator से पता चला और मैं खुद हैरान हो गया। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को एक और बात बताना चाहूँगा कि Biofloc वाले हमेशा tank calculation में एक बहुत बड़ी गलती करते हैं। ये calculator आपको उस गलती का एक सुधार बताएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत आसान है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बहुत ही सिंपल है। आपको कोई एक अच्छा सा इंटरनेट ब्राउज़र ओपन करना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो मैं क्रोम यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं क्रोम को ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ओपन करने के बाद में मैं यहाँ, यहाँ पर लिखूँगा FeedWale डॉट कॉम और ये फॉरवर्ड स्लैश होता है। फॉरवर्ड स्लैश के बाद में मुझे यहाँ पर डालना है tank calculation, sorry calculation नहीं calculator. स्पेलिंग देख लीजिए, अगर स्पेलिंग में ज़रा सी भी मिस्टेक हुई तो वो ओपन नहीं होगा, क्योंकि आप जानते हो कि जो वेब एड्रेस होता है वो हमेशा परफेक्ट होना चाहिए। अगर एक भी स्पेलिंग यहाँ वहाँ हुई तो वो ओपन नहीं होगा। ठीक है, तो आपको यहाँ पर लिखना है feedwale dot com forward slash tank calculator और एंटर करना है। एंटर करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये FeedWale की वेबसाइट ओपन हो गई है और ये डायरेक्टली चला गया है उस पेज पे जहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए ये calculator बनाया है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो टाइटल में लिखा है tank calculate tank calculator in feet और नीचे दो ऑप्शंस है। एक है ये calculate water capacity in feet. अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको फीट में आप मेजरमेंट्स कर सकते हो। और उसके नीचे एक और लिंक है जिसमें लिखा है calculate water capacity in metres. अगर आप इस लिंक पे क्लिक करोगे मीटर वाले पे तो आपको दूसरे एक पेज पे ले जाएगा जहां पर आप मीटर्स में कैलकुलेशन कर सकते हो। अगर आपको मीटर्स में, मैं आपको दोनों करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले मैं चलता हूँ फीट वाले मेजरमेंट में, फीट पे चलते हैं, फीट वाले पेज पे।
इसके नीचे यहाँ पर आप देख सकते हो ये मैंने टैंक का एक डायग्राम बनाया है। टैंक के डायग्राम में आप लेफ्ट साइड पे अगर देखोगे तो मैंने यहाँ पर एक एरो बनाकर यहाँ पर हाइट शो किया है। आपको हाइट कैसे मेजर करना है, जहाँ से आपका नीचे से ज़मीन से जहाँ से आपका टैंक स्टार्ट हो रहा है वहाँ से लेके ऊपर तक आपको टैंक की हाइट मेजर करना है, ठीक है। या फिर आपको अगर टैंक नहीं बनाया है आपने तो बनाने से पहले आपको इतना सोचना है कि आपकी टैंक की हाइट आपको कितना रखना है। उसके बाद में बीच में अगर आप देखोगे तो रेडियस लिखा हुआ है। रेडियस उसे कहते हैं कि टैंक का बीच के पोर्शन से साइड तक जो एक मेजरमेंट होता है, बीच में से सेंटर में से टैंक के किसी भी एक कोने तक आपका कितना रेडियस आ रहा है। अगर आप रेडियस नापने में अगर आपको कोई डिफ़िकल्टी होती है तो एक कोने से दूसरे कोने तक आप नाप सकते हो टैंक, उसे कहेंगे डायामीटर। डायामीटर का अगर आप आधा कर दोगे तो रेडियस मिल जाएगा आपको, ठीक है। और तीसरी तरफ मैंने यहाँ पर बताया है कि फील्ड डेप्थ, मतलब कि पानी कितना हमने भरा है टैंक के अंदर या हमको कितना भरना है टैंक के अंदर, वो अगर आप ये भी मेजर करोगे तो आप एक बहुत बड़ी गलती से बचोगे। उस वो गलती क्या होती है मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। उसके नीचे चलते हैं। उसके नीचे यहाँ पर आप देख सकते हो कि बायोफ्लॉक टैंक, यहाँ पर ये मैंने सिर्फ टाइटल रखा हूँ, इसको आप देख लीजिए। उसके नीचे अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ लिखा है टैंक टाइप, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। टैंक टाइप जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको तीन तरह के टैंक्स बताएगा। सबसे पहले आएगा tarpaulin बायोफ्लॉक टैंक, उसके नीचे आएगा सीमेंट टैंक और उसके नीचे आएगा तालाब। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ tarpaulin बायोफ्लॉक टैंक को कैसे मेजर करना है आपको। तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है tarpaulin बायोफ्लॉक tanks पे। जब मैं यहाँ पर tarpaulin बायोफ्लॉक टैंक पे क्लिक करूँगा तो मुझे ये सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि हाइट पूछ रहा है। ये हाइट मैंने आपको अभी यहाँ पर बताया था कि यहाँ से नीचे से ऊपर तक जो आपको हाइट रखनी है, अगर आपके पास टैंक है तो भी आप नाप सकते हो कि कितना आपका हाइट है। अगर आप, आपके पास टैंक नहीं है, आप बनाना चाहते हो तो यहाँ पर आप कितना हाइट रखना चाहते हो वो आपको हाइट डालना है। ज़्यादातर लोग चार फुट के आसपास टैंक बनाते हैं, इसलिए मैं यहाँ पर चार डालता हूँ, ठीक है, फोर फीट। यहाँ पर हमारा जो टैंक होगा वो फोर फीट का हमें बनाना है। और रेडियस, रेडियस जैसे कि मैंने अभी आपको यहाँ पर बताया कि सेंटर से एक साइड तक के कितना आपका परफेक्ट मेजरमेंट आता है। अगर आपको रेडियस नापने में सेंटर नहीं समझ में आ रहा है तो एक कोने से दूसरे कोने तक आप नाप के उसको आधा कर सकते हो। एक कोने से दूसरे कोने तक जो होता है वो डायामीटर होता है। डायामीटर को अगर आप आधा कर दोगे तो आपको रेडियस मिल जाएगा।
तो यहाँ पर मैं डालता हूँ रेडियस, समझो मैं यहाँ पर डालता हूँ फाइव, ठीक है। फाइव अगर मैं रेडियस डालूँ और यहाँ पर हाइट जो है वो फोर फीट मैंने रखा है, तो जो टैंक कैपेसिटी मिलेगी वो टैंक कैपेसिटी होगी eight thousand eight hundred ninety five litres की, ठीक है। अगर सपोज़ हमको दस हज़ार लीटर का टैंक बनाना है तो यहाँ पर मुझे उस रेडियस को बढ़ाना होगा, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ फाइव पॉइंट फाइव। अगर मैं फाइव पॉइंट फाइव फीट का रेडियस रखूँ और अगर फोर फीट का मैं हाइट रखूँगा तो यहाँ पर मिलेगा दस हज़ार sorry ten thousand seven hundred sixty four litres, ठीक है। यहाँ पर इसके नीचे आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने एक और ऑप्शन रखा है फिल डेप्थ। इसमें आप जो पानी भर रहे हो ना, यहाँ पर ये जो मैंने यहाँ पर पानी बताया आप लोगों को, ये कितना पानी आपने भरा, भरा है उस पानी का लेवल आप यहाँ पर रख सकते हो कि आपने दो फुट पानी भरा है, चार फुट पानी भरा है, तीन फुट पानी भरा है। तो आपको एग्जैक्टली एक्चुअली आपके tank में कितना पानी है वो भी आपको पता चल जाएगा। क्योंकि मैं समझता हूँ कि हम लोग जब भी, चाहे कोई भी यूट्यूबर हो या चाहे कोई भी biofloc वाला हो, हम सब मिलके एक बहुत बड़ी गलती करते हैं यहाँ पर कि हम जब भी tanks की बात करते हैं ना तो हम सिर्फ टैंक की size की बात करते हैं। लेकिन अभी जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया हाइट फोर फीट है, radius four point five sorry five point five feet है, तो टैंक की कैपेसिटी हो गई दस हज़ार लीटर। लेकिन जब हम पानी उसमें भरेंगे तो हम पानी पूरा चार फुट तो नहीं भरेंगे, हम उसमें पानी भरेंगे, यहाँ पर मैं डालता हूँ तीन फीट। तो तीन फीट जब हम पानी भरेंगे तो हमको ये टैंक की कैपेसिटी इतनी नहीं मिलेगी, हमको वहाँ पर टैंक की कैपेसिटी हमारी जो वाटर, जो एक्चुअल वाटर जो होगा ना, पा, पानी जो होगा एक्चुअली टैंक के अंदर तीन फीट पानी रखने पे वो हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ आठ हज़ार लीटर। तो भले ही हमने यहाँ पर बनाया है टेन थाउजेंड कैपेसिटी वाला टैंक, लेकिन हमने पानी टॉप तक नहीं भरा है और इसलिए उसकी कैपेसिटी आ गई एट थाउजेंड लीटर। तो अगर हमको पानी की कैपेसिटी टेन थाउजेंड लीटर चाहिए, एक्चुअली लोग लोग क्या करते हैं कि टैंक की कैपेसिटी टेन थाउजेंड बनाते हैं और फिर उसमें पानी तो कम ही रखना पड़ता है। तो अगर हमको टेन थाउजेंड लीटर्स पानी चाहिए तो टैंक की कैपेसिटी टेन थाउजेंड लीटर्स की नहीं होनी चाहिए, टैंक की कैपेसिटी ज़्यादा होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ उसको सिक्स फीट। सिक्स फीट जब मैं करूँगा तो यहाँ पर हो गया टैंक कैपेसिटी बारह हज़ार आठ सौ लीटर की, लेकिन अभी भी यहाँ पर नौ हज़ार छः सौ लीटर ही आ रहा है जो वाटर है हमारा वो। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ सिक्स पॉइंट टू फाइव करके देखता हूँ। तो यहाँ पर अब हमारी कैपेसिटी, टैंक कैपेसिटी होती है thirteen thousand eight hundred ninety nine litres की, और पानी जो हमारा होगा, जो फिल्ड वाटर होगा, पानी जो टैंक के अंदर होगा, तीन फुट पानी रखने पे अब आएगा वहाँ पर दस हज़ार चार सौ लीटर।
तो ये एक्चुअल में हुआ हमारा 10,000 लीटर का टैंक, क्योंकि पानी अगर हम लोग 4 फुट हाइट का टैंक बनाते हैं ना, तो 4 फुट टॉप अप एकदम पानी करके तो कभी भी नहीं रखते, क्योंकि थोड़ा बहुत एक आध फुट आधा फुट तो हम लोग पानी कम रखना ही पड़ता है। अब ये हमारा हो गया 10,000 लीटर का टैंक। अगर आप, अब आपके दिल में सवाल आ रहा होगा कि अगर आपको 30,000 लीटर का टैंक बनाना है तो आप क्या करोगे। तो 30,000 लीटर के टैंक में सपोज़ यहाँ पर हम लोग हाइट 4 फुट ही रखते हैं। यहाँ पर मैं रेडियस को बढ़ा देता हूँ, रेडियस को करता हूँ पंद्रह, बहुत ज़्यादा हो गया, एटी थाउजेंड लीटर्स हो गया। रेडियस को करता हूँ मैं सात, सात से कम हो गया तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ छः, आठ, आठ पे हो गया बारह, बाईस हज़ार लीटर। यहाँ पर कर देता हूँ नौ, अट्ठाईस हज़ार हो गया, करता हूँ दस, तो ज़्यादा हो गया तो करता हूँ nine point five. Nine point five का रेडियस रखने से आपको मिलेगा थर्टी टू थाउजेंड लीटर्स का टैंक। चार फुट हाइट हो गई और रेडियस हो गया 9.5 फीट, तो टैंक की कैपेसिटी हो गई थर्टी टू थाउजेंड लीटर्स। अब यहाँ पर अगर हम तीन फुट पानी रखते हैं तो यहाँ पर हमारी देखिए कितना फ़र्क हो गया, थर्टी टू थाउजेंड लीटर का टैंक हो गया, लेकिन हमने पानी कम रखा है तो सिर्फ और सिर्फ चौबीस हज़ार लीटर पानी हुआ उसके अंदर। एक्चुअली हम लोग क्या सोचते हैं कि हम लोग ने तीस हज़ार लीटर का टैंक बनाया, लेकिन तीस हज़ार लीटर में कितना फ़र्क हो गया, छः हज़ार लीटर टैंक, टैंक में जो पानी होता है वो छः हज़ार लीटर कम हो गया। तो इसीलिए मैं यहाँ पर बढ़ाता हूँ और इसको कर देता हूँ दस। दस के हिसाब से भी अभी तक हमारा छब्बीस हज़ार पे ही पानी है। मैं इसको करता हूँ ग्यारह, ग्यारह ज़्यादा हो गया, करता हूँ सॉरी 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 ग्यारह, इसको करता हूँ टेन पॉइंट फाइव करके देखता हूँ। तो अब हुआ ट्वेंटी नाइन थाउजेंड लीटर्स पानी। जब मैंने रेडियस टेन पॉइंट फाइव कर दिया है यहाँ पर, तो हमारा टैंक कैपेसिटी हो गया थर्टी नाइन थाउजेंड लीटर्स। लेकिन थर्टी नाइन थाउजेंड लीटर्स में हम पानी थोड़ा कम रखेंगे तो उस वजह से एक्चुअल जो पानी होगा वो सिर्फ और सिर्फ twenty nine thousand four hundred litres हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कितना फ़र्क हो जाता है जब हम टैंक कैपेसिटी के हिसाब से टैंक बनाते हैं या हमको वाटर कैपेसिटी के हिसाब से टैंक बनाना है। तो इस ये calculator जो है ना आप लोगों को बहुत काम आएगा। अब मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स का अगर टैंक बनाना है तो यहाँ पर आपको, या आप हाइट भी इंक्रीज़ कर सकते हो, फाइव फीट भी कर सकते हो, लेकिन ज़्यादातर लोग फोर फीट ही रखते हैं, इसलिए मैं फोर फीट ही कंसिडर कर रहा हूँ यहाँ पर। आप अगर चाहो तो पाँच फुट भी कर सकते हो, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ठीक है। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ रेडियस को करता हूँ मैं बारह। तो बारह का अगर मैं रेडियस रखूँगा तो मेरा टैंक कैपेसिटी हो जाएगा फिफ्टी वन थाउजेंड लीटर्स। लेकिन इस फिफ्टी वन थाउजेंड लीटर्स में अगर मैं टॉप अप पूरा पानी तो ऊपर रखूँगा नहीं, तो यहाँ पर हो जाएगा thirty eight thousand litres actual water capacity. तो मैं यहाँ से उसको बढ़ा के करने का कोशिश करता हूँ चौदह। चौदह अगर मैं करूँ तो ज़्यादा हो गया। अगर मुझे फिफ्टी थाउजेंड चाहिए तो थर्टीन पॉइंट फाइव करता हूँ, थर्टीन पॉइंट फाइव से कम हो गया, फोर्टीन ही रहने देता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि 14 फीट अगर हमारा रेडियस है तो हमें टैंक कैपेसिटी हो गया सिक्सटी नाइन थाउजेंड लीटर्स। लेकिन अगर हम पानी कम रखेंगे, उसके अंदर तीन फुट पानी रखेंगे तो वो हो जाएगा फिफ्टी टू थाउजेंड लीटर्स। तो इस तरह आप tarpaulin tanks का यहाँ पर आप जो कैलकुलेशन है वो कर सकते हो। ये एक automatic calculator है, आपको सिर्फ साइज़ डालना है तो आपको कितना कैपेसिटी हो रहा है, टैंक का कैपेसिटी और एक्चुअल वाटर का कैपेसिटी, ये दोनों आपको बताएगा। तो आप हमेशा जब भी आप टैंक बनाओ तो एक्चुअल वाटर कैपेसिटी को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप देख रहे हो ना यहाँ पर कितना फ़र्क पड़ जाता है। यहाँ पर टैंक कैपेसिटी आ रहा है सिक्सटी नाइन थाउजेंड, लेकिन थोड़ा सा पानी, सिर्फ एक फुट कम पानी रखने से पानी सीधा सीधा हो गया फिफ्टी टू थाउजेंड। आप देख सकते हो कि सिक्सटी नाइन थाउजेंड लीटर्स पानी में और फिफ्टी टू थाउजेंड लीटर्स पानी में कितना फ़र्क होता है। तो ये हो गया tarpaulin tanks के बारे में। tarpaulin tanks के अलावा मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दूँ कि सीमेंट टैंक, अगर आपके पास सीमेंट टैंक है तो आप यहाँ पर जो मैंने आपको बताया था इस पर फिर से टैंक टाइप पे क्लिक करिए और यहाँ पर चले जाइए सीमेंट टैंक के ऊपर। सीमेंट टैंक के ऊपर आप जब जाओगे तो ये थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, क्योंकि सीमेंट टैंक का जो कैलकुलेशन होता है वो थोड़ा सा अलग होता है। यहाँ पर सीमेंट टैंक की हाइट पूछ रहा है। सीमेंट टैंक की हाइट मैं यहाँ पर भी चार ही फुट रखता हूँ, क्योंकि ज़्यादातर लोग चार साढ़े चार फुट रखते हैं और कभी-कभी कोई पाँच फुट भी रखता है, उससे ज़्यादा तो कोई रखता नहीं है। तो मैं यहाँ पर चार फुट ही रखता हूँ। अब आती है बात विड्थ की, तो विड्थ जो चौड़ाई होती है, मैं चौड़ाई जो है मैं कितना रखूँ यहाँ पर, मैं दस रख के देखता हूँ। और लेंथ होती है जो लंबाई होती है, लंबाई मैं रखता हूँ पंद्रह, तो यहाँ पर हो गया सोलह हज़ार कैपेसिटी का टैंक हो गया। मैं इसको थोड़ा सा कम करके आठ कर देता हूँ, तो ये तेरह हो गया, इसको करता हूँ बारह, तो ये हो गया दस हज़ार कैपेसिटी का टैंक। ठीक है, अगर मैं हाइट रखूँ चार फीट और अगर मैं विड्थ रखूँ चौड़ाई आठ फीट और अगर मैं लेंथ रखूँ बारह फीट, तो टैंक कैपेसिटी होती है दस हज़ार लीटर की। लेकिन फिर से यहाँ पर वही बात होती है कि अगर चार फुट की हाइट है टैंक की तो चार फुट पूरा टॉपअप पानी तो नहीं रखेंगे हम लोग। हम लोग यहाँ पर रखेंगे सब सपोज़ मान लीजिए साढ़े तीन फुट, आधा फुट हमने छोड़ दिया, तो हमारे पास जो पानी हो जाएगा यहाँ पर पानी होगा नौ हज़ार पाँच सौ लीटर्स। ठीक है, अगर आपको 9500 लीटर नहीं चाहिए, आपको एग्जैक्ट 10,000 लीटर चाहिए, तो आप यहाँ से इसको थोड़ा सा बढ़ा सकते हो। 8.5 अगर मैं कर दूँ तो मेरा पूरा हो गया यहाँ पर 10,109 लीटर्स का tank. Sorry, tank capacity 11,000 litres की हो गई, 11,500 लीटर की। लेकिन साढ़े तीन फुट हाइट रखने पे, पानी की हाइट साढ़े तीन फुट रखने पे यहाँ पर हो गया 10,109 लीटर्स। उसी तरह अगर आपको बड़े कैपेसिटी का tank चाहिए, सपोज़ आपको चाहिए 50,000 लीटर का tank, तो मैं बता दूँ आपको, यहाँ पर मैं करता हूँ इसको 15 और यहाँ पर इसको कर देता हूँ 20, तो हो गया 33,000 का tank हो, लीटर्स का tank हो गया। लेकिन मुझे अब तो 50 का चाहिए, तो मुझे लेंथ थोड़ी ज़्यादा रखनी पड़ेगी, तो मैं करता हूँ 30, तो हो गया 50,000 लीटर का tank. ठीक है, अब यहाँ पर भी वही हाल हो जाएगा। 50,000 लीटर का tank को मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ और कर देता हूँ 54 करके देखता हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास 3.5 फीट पानी रखने पे 47,000 लीटर्स पानी आ रहा है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरे पास पानी 50,000 रहे, तो मुझे इसको थोड़ा सा और बढ़ा के करता हूँ 34, और फिर देखते हैं यहाँ पर हो गया 50,000 लीटर पानी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 4 फुट हाइट और जो चौड़ाई है 15 फुट और जो लंबाई है 34 फुट फीट, और tank capacity आएगी हमारी 57,700 लीटर्स की। लेकिन हमने पानी कम रखा है, आधा फुट कम रखते हैं पानी, तो कम रखने पे साढ़े तीन फुट पानी रखने पे हमारे tank के अंदर जो एक्चुअल पानी होगा वो हो जाएगा 50,545 लीटर्स। ठीक है, तो ये आपने देखा। अभी यहाँ पर cement tank का भी देख लिया। cement tank के जैसा मैंने देखा है, इसके अलावा यहाँ पर एक और ऑप्शन यहाँ पर आपको आप मिलेगा तालाब का। तो अगर आपके पास तालाब है या आपको तालाब बनाना है या ऑलरेडी आपके पास तालाब है ना, तो भी आप एक बार देखिए कि आपके तालाब में कितना पानी है, क्योंकि मुझे खुद को ये अंदाज़ा नहीं था कि मेरे तालाब में इतना पानी होता है। अब मैं यहाँ पर डालता हूँ मेरे तालाब के हिसाब से, मेरा जो तालाब में पानी रहता है वो लगभग कभी 5 फुट, 6 फुट, 7 फुट ऐसा रहता है। तो मैं यहाँ पर रखता हूँ 6 फुट पानी है डीप। देखिए वहाँ पर जो था ना हाइट थी, ठीक है, जो आपने यहाँ पर देखा था tarpaulin tanks में हाइट पूछा गया था, cement tanks में आपको हाइट पूछा गया था, लेकिन तालाब में आपको डीप पूछा जा रहा है कि आपका तालाब कितना डीप है। एक्चुअली मेरा जो तालाब है ना ये 6 फुट डीप नहीं है, ये हम लोग पानी 6 फुट रखते हैं, ठीक है। डीप तो वो कम से कम 8 से 10 फुट रहता है, तो मैं यहाँ पर रखता हूँ 8 फुट डीप है, 8 फुट डीप। और जो विथ होती है ना, तो विथ में यहाँ पर जो एक तालाब है हम लोगों का वो है 150 फीट चौड़ा है वो, और लगभग 200 फीट लंबाई है उसकी।
ये जो है हम लोगों का सबसे छोटा वाला तालाब था, जो एक एकड़ से थोड़ा सा कम है। ऐसे बाकी के तालाब जो है वो एक एकड़ से बड़े हैं, जो सबसे बड़ा वाला तालाब है वो दो एकड़ का होता है। तो जो सबसे छोटा तालाब जो है ना, उसमें 150 फीट चौड़ाई है और 200 फीट के ऊपर लंबाई है। तो अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो मेरे पास कितना पानी हो गया उस तालाब में, sixty seven lakhs ninety six thousand. बहुत ज़्यादा हो गया। मैं सोचता था कि लाखों लीटर पानी होगा, लेकिन एक ही तालाब में तो इतना सिक्सटी सेवन लैक्स मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि एक तालाब में इतना पानी होता होगा हम लोगों के। तो अगर आपके पास भी तालाब है तो आप इसमें कैलकुलेशन करके देख सकते हो कि एक्चुअली आपके पास कितना पानी है। ये एक पॉन्ड की, एक खड्डे की बात कर रहा हूँ मैं कि एक पॉन्ड में इतना पानी है। अब यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया था कि डेप्थ आठ से दस फुट डीप है तालाब, लेकिन हम लोग इतना पानी नहीं रखते, हम लोग उसमें पानी रखते हैं छः। तो मैं यहाँ पर इसमें वैल्यू डालूँगा छः। तो छः की वैल्यू डालने से आप देख सकते हो यहाँ पर मुझे बता रहा है कि जो तालाब की जो कैपेसिटी है वो sixty seven lakhs ninety six thousand litres की कैपेसिटी है, लेकिन हम लोगों ने उसमें जो पानी रखा है वो पानी अभी fifty thousand sorry fifty lakhs ninety seven thousand and thirty two litres पानी उसमें इस वक्त मौजूद है। ठीक है, ये हो गया एक तालाब का। ऐसे आपके पास जितने भी तालाब है आप उसका अलग-अलग कैलकुलेशन कर सकते हो। तो इस तरह आपके पास जितने भी तालाब होंगे ना, आप उन तालाबों का मेजरमेंट यहाँ पर डाल के देख सकते हो कि आपके पास कितना लीटर पानी है। जैसे अभी सपोज़ अगर मैं मेरे सबसे बड़े वाले तालाब के बारे में देखूँ तो वो बीस फुट से ज़्यादा डीप है, तो मैं यहाँ पर डेप्थ में डाल देता हूँ बीस फुट। और विथ जो है हम लोगों ने जाला बनाना था हम लोगों को तालाब की साइज़ का, तो उस वक्त हम लोगों ने सारे तालाब का मेजरमेंट किया था। तो जो सबसे बड़ा तालाब था वो मेरे ख्याल से ढाई सौ फुट के ऊपर था, क्योंकि वो दो एकड़ से बड़ा तालाब है। और ढाई सौ फुट अगर मैं यहाँ पर डालूँ, चौड़ाई उसकी ढाई सौ फुट हो गई, और लेंथ अगर मैं यहाँ पर डालूँ थ्री फिफ्टी फीट, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि तालाब की जो कैपेसिटी आ रही है लीटर्स में, वो कैपेसिटी हो रही है four crore ninety five lakhs fifty four thousand four hundred and eighty one. मतलब अगर दो एकड़ का अगर आपका तालाब है तो आपके पास लाखों लीटर पानी नहीं है, करोड़ों लीटर पानी है। चार करोड़ का आप यहाँ पर देख सकते हो पानी की कैपेसिटी बता रहा है। लेकिन हम लोग, जैसे कि मैंने आपको बताया कि बीस फुट डीप है वो, लेकिन बीस फुट हम लोग डीप रखते नहीं है उसके अंदर। उसके अंदर हम लोग बारह से पंद्रह फुट डीप रखते हैं। सपोज़ अगर मैं यहाँ पर बारह फुट डीप अगर पानी रखूँ तो उसकी कैपेसिटी कितनी हो जाएगी, two crore ninety seven lakhs thirty two thousand six hundred and eighty eight. मतलब कि अगर तालाब में मैं बारह फुट पानी रखता हूँ और दो एकड़ का तालाब है तो मेरे तालाब में पानी हो जाता है दो करोड़ नाइन्टी सेवन लैक्स। मतलब आप सोच सकते हो कि करोड़ों लीटर पानी एक एक तालाब में रहता है। तो हम लोग इसमें कितनी अच्छे से फिश फार्मिंग करके कितना अच्छा बिजनेस हम लोग इसके अंदर सेट कर सकते हैं। तो ये आ, मैंने आपको बताया कि आपको ये अगर अच्छा एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं कि जैसे अभी आप अभी आप वीडियो देख रहे हो तो आपको याद रहेगा कि मैंने आपको कौन से पेज पे ले गया था। फ्यूचर में हो सकता है कि आप भूल जाओ, तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर जो तीन डॉट्स आते हैं ना, ये तीन जो right hand side top corner पे तीन डॉट्स है, इसमें आप जा करके ये जो स्टार आता है, ये अगर आप ये स्टार पे इसको स्टार पे सिलेक्ट कर दोगे तो यहाँ पर आपको बता रहा है बुक मार्क हो गया है ये पेज। अब आपको फ्यूचर में कभी अगर ये देखना है तो सिर्फ आपको यहाँ पर जाना होगा फिर से तीन स्टार में, और बुक मार्क में जाके आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर आपको ये पेज जो है ये सेव हो गया है। तो आपको फ्यूचर में इसका रेफरेंस मिल जाएगा कभी अगर आपको तालाब की या बायोफ्लॉक टैंक की कैपेसिटी अगर आपको देखना हो तो। जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि ये जो हम लोग कैलकुलेशन कर रहे थे, ये कैलकुलेशन हम लोग वाटर कैपेसिटी फीट में कर रहे थे। और अगर आपको मीटर्स में कैलकुलेशन करना है, आपको फीट का मेजरमेंट नहीं समझ में आता है या किसी भी वजह से आपको मीटर्स में कैलकुलेशन करना है, तो आप यहाँ पर मीटर्स पे क्लिक करिए, वाटर कैपेसिटी इन मीटर्स, ये आपको दूसरे एक पेज पे ले आएगा। इस पेज पे आपको फिर से वैसे ही करना है। यहाँ पर आप tarpaulin tanks अगर सिलेक्ट करोगे तो tarpaulin tanks में यहाँ पर हाइट आप सपोज़ यहाँ पर रखते हो एक मीटर। यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने हाइट एक मीटर डाल दिया है। अगर रेडियस मुझे यहाँ पर डालना है, सपोज़ मैं डालूँ चार का रेडियस, तो यहाँ पर हो जाता है सीधा सीधा फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स का टैंक। ठीक है, ए, चार मीटर रेडियस यानी कि डायमीटर हो गया इसका आठ, आठ मीटर का आपका डायमीटर हो गया ये, और ये हो गया फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स का टैंक। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि टैंक कैपेसिटी हो गई फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स। लेकिन अगर हम यहाँ पर चा एक मीटर हाइट पूरा पानी नहीं रखेंगे, यहाँ पर हम सपोज हाइट रखेंगे ज़ीरो पॉइंट एट मीटर्स, तो ये सीधा सीधा देखिए कितना फ़र्क हो गया, फोर्टी थाउजेंड लीटर्स पे आ गया आपका एक्चुअल वाटर, एक्चुअल पानी जो आपका जो टैंक में है ना फिफ्टी थाउजेंड लीटर आप जिसको समझ रहे हो, तो थोड़ा सा देखिए ज़ीरो पॉइंट एट रखा मैंने, मतलब थोड़ा सा कम रखा, तो आपको सीधा सीधा दस हज़ार लीटर का आपका पानी कम हो गया। इसलिए अगर आपको फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स का टैंक बनाना है तो आप ये सोचिए कि फिफ्टी थाउजेंड कैपेसिटी का बनाना है या आपको फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स पानी रख के बनाना है। अगर आपको फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स पानी रखना है तो फिर आपको इसको थोड़ा सा और बड़ा करना होगा। मैं इसको थोड़ा सा फोर को फोर रेडियस जो हमने रखा था उसको थोड़ा सा बड़ा करके फोर पॉइंट फाइव अगर करता हूँ तो ये हो गया sixty three thousand litres capacity वाला टैंक। और हमारा जो पानी, एक्चुअल पानी जो उसके अंदर हम रखेंगे उसमें होगा फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स। तो जब आपको कोई बोले कि आपको आठ फुट, सॉरी आठ फुट बोल रहा हूँ मैं, आठ मीटर, आठ मीटर डायमीटर का टैंक अगर आपको कोई बताए तो आठ मीटर का आप मत रखिए, उसको नौ मीटर का रखिए, क्योंकि आप पानी थोड़ा सा कम रखोगे तो आपको फिफ्टी थाउजेंड लीटर्स पूरा के पूरा पानी मिलेगा। जैसे कि मीटर्स में जब लोग कैलकुलेट करते हैं तो बड़ा बनाने के लिए ही करते हैं। अगर आपको और बड़ा बनाना है, अगर आपको एक लाख लीटर का बनाना है तो यहाँ पर मैं चेंज करके करके देखता हूँ छः, तो ये हो गया एक लाख तेरह हज़ार कैपेसिटी वाला टैंक। एक लाख तेरह हज़ार की कैपेसिटी का टैंक हो गया, लेकिन अभी भी पानी थोड़ा सा कम है, दस हज़ार लीटर कम है। तो मैं यहाँ पर इसको करता हूँ सिक्स पॉइंट टू फाइव करके देखता हूँ। सिक्स पॉइंट टू फाइव किया तो नाइन्टी एट थाउजेंड हो गया। सिक्स पॉइंट थ्री कर देता हूँ, six point three litres, six point three metres radius का टैंक अगर हमने बनाया तो हमारा हो जाएगा ninety nine thousand seven hundred litres का टैंक, लगभग एक लाख लीटर का टैंक सपोज हो गया हमारा। तो इस तरह जब भी आप टैंक बनाओ तो आप ये कैलकुलेशन एक बार करके देखिए, तो इसमें आपको बहुत हेल्प हो जाएगी। और ये automatic calculation है, ये एकदम परफेक्ट जाएगा, इसमें कोई भी एरर की या मिस्टेक की गुंजाइश नहीं है। तो इसी तरह आप cement tank का भी कर सकते हो। जो भी आपको cement tank बनाना है तो cement tank के बारे में भी आप यहाँ पर कैलकुलेशन कर सकते हो। आपको अगर अभी नहीं बना, आपका टैंक अगर बन चुका है, आपका टैंक अगर बन चुका है तो तो भी आप इसमें कैलकुलेशन करके देख सकते हो कि एक्चुअल आप जिस टैंक को दस हज़ार लीटर का समझ रहे हो, पानी रखने के बाद उसमें कितना पानी आपको एक्चुअली मिल रहा है। और अगर आप टैंक बनाना चाहते हो तो भी आप बनाने से पहले इसको हमेशा रिफ़र करिए। ये मैंने ख़ास आप लोगों के लिए ही बनाया है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो और ये मेरा बनाया हुआ calculator आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और इसे अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर भी ज़रूर करना, ताकि मुझे और थोड़ी हिम्मत मिले। अच्छा लगता है जब आप लोग शेयर करते हो, लाइक करते हो, अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हो, तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। मुझे ऐसा लगता है कि मैं कुछ और नया आप लोगों के लिए लेकर के आऊँ। अभी रमज़ान का महीना चल रहा है और जो लॉकडाउन भी चल रहा है, तो यहाँ पर लॉकडाउन की वजह से भी बहुत प्रॉब्लम है। और आप लोग भी अपने घर में अपने अपनी जगह पे सेफ़ रहिए, ज़्यादा मत निकलिए, क्योंकि ये जो कोरोना वायरस का जो प्रॉब्लम है ये बढ़ता जा रहा है। आप लोग जहाँ पर हैं वहाँ का तो पता नहीं मुझे, क्योंकि सब सब लोग अलग-अलग जगह पे होंगे, लेकिन यहाँ पर मुंबई में तो ख़ास तौर पे महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और ऐसा लग रहा है कि ये लॉकडाउन पीरियड जो है वो भी और बढ़े बढ़ेगा।
तो इसीलिए जहाँ पर भी हो सेफ़ रहो, सुरक्षित रहो और अपना और अपने परिवार वालों का ध्यान रखो, ठीक है। Thank you.